Hi guys, welcome back to my channel. इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। दोस्तों iOS 17 में Battery ड्रेन की प्रॉब्लम जो है वो अभी तक जो है 100% तरीके से फिक्स नहीं हुई। मैं आपको आईफोन की 10 सेटिंग्स बताऊंगा जिससे आप अपने बैकग्राउंड में Battery ड्रेन का इशू जो है सॉल्व कर सकते हो। ये मेरे पास है iPhone 11। सो आज जो है सेटिंग होने वाली है iPhone 11 की। सो iPhone 11 यूज़र्स आपके लिए तो video है ही है, बाकी सारे आईफोन यूज़र्स के लिए भी है। तो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी आईफोन है जो iOS 17 के ऊपर रन कर रहा है तो आप इस video को लास्ट तक देखना। जैसे कि आप चेकआउट कर सकते हो, ये मेरा पर्पल कलर में iPhone 11 है जिसकी Battery health है 88%। सो ऑफकोर्स काफ़ी ज़्यादा ड्रेन तो हो रही है मेरी भी Battery. सो मैं आपको बताऊँगा इसको फिक्स कैसे करना है। तो सबसे पहला ऑप्शन आपको क्या करना है दोस्तों, स्क्रीन टाइम पर जाना है और स्क्रीन डिस्टेंस का जो फीचर iOS 17 का एप्पल ने लॉन्च किया है इसको बंद कर देना है। बेसिकली ये जो फीचर है हमेशा आपकी फेस आईडी वाले सेंसर्स को एक्टिव रखता है। फॉर एग्जांपल आपको फेस आईडी वाला सेंसर तभी चाहिए जब आपको अपना आईफोन अनलॉक करना है और ये सेंसर काम करके बंद हो जाता है। लेकिन स्क्रीन डिस्टेंस का फीचर जब एक्टिवेट रहता है आपका आईफोन चौबीसों घंटे आपकी स्क्रीन की तरफ, आपके फेस की तरफ लुकअप फीचर देता रहेगा। तो वो जब भी आपका आईफोन ज़्यादा पास होगा आपकी आंखों के आसपास तो आपका आईफोन आपको एक पॉपअप प्रोवाइड करेगा कि भाई दूर कर ले। सो ये जो है हमेशा चौबीसों घंटे आपके आईफोन की Battery खा रहा है बैकग्राउंड में। सो दोस्तों आपको जो है इसको ऑफ कर देना है। सेकंड जो ट्रिक है वो हमारी सीरी के रिगार्डिंग है। काफ़ी लोग सीरी को यूज़ करते हैं और काफ़ी लोग सीरी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हैं। दोस्तों अगर आपकी डेली यूजेज में सीरी यूज़ नहीं आ रहा तो दोस्तों आपको सीरी को हमेशा बंद कर देना चाहिए। ऑफकोर्स आपके फ़ोन में ये फीचर अवेलेबल है, लेकिन अगर आपके यूज़ में नहीं आ रहा तो आपको फीचर किसी काम का नहीं है। सो मैं रिकमेंड रिकमेंड करूँगा कि आपको जो है हे सीरी वाला जो always listen for hey Siri option है इसको बंद कर दो। Because इससे क्या होगा कि अगर मैं इस ऑप्शन को ऑन रखता हूँ और मैं फ़ोन को नॉर्मली पड़ा भी रहने देता हूँ, चाहे वो लॉक कंडीशन में है चाहे वो अनलॉक कंडीशन में है, तो मैं हमेशा अपने फ़ोन को हे सीरी जो माइक्रोफोन है ना वो एक्टिव रहेगा कि जब भी मैं हे सीरी बोलूँ मेरा जो फ़ोन है डिटेक्ट करके सीरी रिस्पॉन्ड करेगी। इससे क्या होगा कि बैकग्राउंड में जो सीरी है ना वो बैकग्राउंड में Battery बहुत ज़्यादा खाती है, इसीलिए आपको जो है इस ऑप्शन को ऑफ करके रखना है अगर आप यूज़ नहीं करते हो। ओके, सो यहाँ पर मेरे केस में अपने मैं किसी एक फ़ोन में सीरी को एक्टिवेट करके रखूँगा और बाकी के केसेस में बंद करूँगा। अब आपको देखना है कि आपको ये ऑफ रखना है कि ऑन रखना है। आपके केस में सीरी आपके लिए हेल्पफुल है या फिर नहीं है। अगर आप डेली यूजेज में यूज़ ही नहीं करते हो तो इसको ऑफ कर दो। सो, अब बढ़ते हैं अपने थर्ड फीचर की तरफ जो कि है स्टैंड बाय का मोड। दोस्तों स्टैंड बाय मोड एप्पल के आईफोन में अभी iOS 17 में नया नया फीचर आया है और काफ़ी कमाल का है। लेकिन गाइज अगर आप स्टैंड बाय मोड यूज़ नहीं करना चाहते क्योंकि लेट एज्यूम आप फ़ोन को चार्ज लगाकर छोड़ जाते हो, ओके, आप फ़ोन के साथ में नहीं बैठे रहते, या तो फिर अगर आपने टेबल पर चार्ज लगाया और आप टेबल पर ही बैठे हो तो तो स्टैंड बाय मोड हेल्पफुल है। लेकिन अगर मैं स्टैंड बाय मोड को एक्टिव करके, मतलब ये फ़ोन चार्जिंग पर है, okay, so stand by mode active है और मैं फ़ोन को चार्जिंग पर स्टैंड पर लगाकर छोड़ गया, तो अब दोस्तों ये स्टैंड बाय मोड मेरे किस काम का है? मैं तो फ़ोन के पास हूँ ही नहीं, तो फ़ोन टाइम किसको दिखा रहा है? सो बेसिकली मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि स्टैंड बाय मोड जो है हर टाइम एक बहुत अच्छी चॉइस नहीं है। ये अभी एनिमेशन दिखा रहा है, ये अभी डिस्प्ले इसकी ब्राइटनेस भी ज़्यादा है। I know कि स्टैंड बाय मोड हर टाइम एक्टिवेटेड नहीं रहता, लेकिन फिर भी ये Battery को कहीं ना कहीं इफेक्ट करता है बैकग्राउंड में भी। सो, मेरी रिकमेंडेशन ये है कि अगर आप हमेशा फ़ोन को चार्ज लगाकर छोड़ जाते हो और आप फ़ोन के आसपास नहीं रहते तो आप स्टैंड बाय मोड को भी ऑफ कर दो। बाय the way ये जस्ट फीचर्स आपको एप्पल ने इसलिए प्रोवाइड किए हैं ताकि आपका आईफोन जो है और ज़्यादा बढ़िया हो सके, आपकी यूजेज और ज़्यादा बढ़िया हो सके। फॉर एग्जाम्पल आप फ़ोन टेबल पर बैठे हो, आपने फ़ोन को चार्जिंग पर लगाया और आपका जो फ़ोन है वो चार्ज हो रहा है और साथ ही में आपको एट अ ग्लांस दे रहा है कि ये ये नोटिफिकेशन आई है, इतना इतना टाइम हो गया है स्टैंड स्टैंड बाय मोड के ज़रिए। तो आप इसको एक तरह से ऑफ कर दोगे अगर आपके यूजेज में ये बिल्कुल भी नहीं आ रहा। सो, दोस्तों कहीं ना कहीं ये फीचर्स आप फिर लैग करोगे, लेकिन आपकी जो Battery जो चार्जिंग है वो स्पीड भी इंक्रीज़ हो जाएगी और आपकी जो Battery की जो यूजेज है वो भी काफ़ी स्लो ड्रेन होगी। दोस्तों अगला जो हमारा ट्रिक है वो वाइब्रेशंस के रिगार्डिंग है। हमारे आईफोन में बहुत जगह पर वाइब्रेशंस जुड़ी हुई हैं। जैसे हम वॉल्यूम अप कर रहे हैं तो आप नोटिस करोगे कि वाइब्रेशन फीडबैक देखने को मिलता है। इसी तरीके से जगह जगह पर वाइब्रेशन फीडबैक देखने को मिलता है। यहाँ पर हमें कीबोर्ड में भी हैप्टिक्स अब जुड़े हुए हैं। एप्पल ने अब कीबोर्ड्स में भी हैप्टिक्स डाल दिए हैं। दोस्तों अगर आपको ये बंद करना है तो आपको साउंड्स एंड हैप्टिक्स वाले सेक्शन पर जाना है और यहाँ पर कीबोर्ड हैप्टिक आपको यहाँ पर साउंड, अगर आपका हैप्टिक ऑन है तो इसको ऑफ कर दो। बाय the way अगर आपको पसंद है तो आप इसे एक्टिव ही रहने दो, मैं आपकी प्रेफरेंस को नहीं छेड़ने वाला। अगर आपको सही लगता है तो ऑफकोर्स आप ऑन रख सकते हो, लेकिन अगर आपको नहीं चाहिए कि कीबोर्ड के बैकग्राउंड में मैं कीज़ क्लिक कर रहा हूँ और फ़ोन जो है वाइब्रेशन कर रहा है, ये अगर आपको चाहिए तो आप एक्टिव रख सकते हो, अगर नहीं चाहिए तो आप उसको फॉर श्योर बंद कर दो। इससे भी आपकी काफ़ी ज़्यादा Battery यूजेज जो है Battery ड्रेन कम होगा, क्योंकि साउंड हमेशा नहीं मिलती, क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस में नाइन्टी परसेंट लोगों का जो फ़ोन है ना वो साइलेंट में रहता है, यंगस्टर में बोल रहा हूँ, ओके। सो वो जो है हमेशा साउंड्स वगैरह एक्टिव नहीं रहती कीबोर्ड में, लेकिन जो वाइब्रेशन है ना वो हमेशा होती ही होती है। हम चाहे जितना मर्जी कह लें नहीं होती, लेकिन वाइब्रेशन जो है वो बैकग्राउंड में पता नहीं चलता। सो फिफ्थ ट्रिक है दोस्तों, अगर आप किसी जगह पर हो, जैसे आप फॉर एग्जांपल आप घर पर नहीं हो, आउटसाइड द हाउस हो, और आपके पास अगर किसी भी प्रकार का कोई वाईफाई नेटवर्क रहता है तो सेलुलर कनेक्शन की बजाय आप हमेशा वाईफाई प्रेफर करो। इससे क्या होगा कि सेलुलर कनेक्शन से आईफोन अपना मॉडम यूज़ करता है, मॉडम से अपना डेटा कंज्यूम करता है। सो दोस्तों अगर आप डेटा बंद करके वाईफाई की तरफ जाओगे तो आपका iPhone half of the battery consume नहीं करेगा, इससे आपको डबल दी Battery बैकअप देखने को मिलेगा। सिक्स्थ ट्रिक है सिग्निफिकेंट लोकेशंस को ऑफ करना। दोस्तों आपका आईफोन आपको हमेशा ट्रैक करता रहता है कि ये बंदा कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं जा रहा। इसको ऑफ करने के लिए गाइस आपको जाना है लोकेशंस एंड प्राइवेसी वाले सेक्शन में या प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में, फिर जाना है लोकेशन सर्विसेज में, और फिर आपको swipe up करना है सबसे नीचे यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा है सिस्टम सर्विसेज, फिर swipe up करो और यहाँ मिल रहा है सिग्निफिकेंट लोकेशंस। इसको गाइज आपको ऑफ रखना है, ये आपके केस में ऑन होगा।
और ध्यान रखो कि इससे जो है आपकी ऑप्टिमाइज्ड Battery चार्जिंग भी काम नहीं करेगी, क्योंकि इससे आपके आईफोन को ये नहीं पता कि आप घर पर हो कि आउटसाइड द हाउस हो। सो इसलिए अगर आपको ऑप्टिमाइज्ड Battery चार्जिंग का ये फीचर एक्टिवेटेड रखना है कि जब आप घर हो तो ओवरनाइट फ़ोन चार्ज हो जाए, लेकिन आप घर नहीं हो तो ओवरनाइट फ़ोन चार्ज ना हो। सो बेसिकली कुछ इस तरीके के जो एप्पल के फंक्शंस हैं ना, वो एक साथ साथ जुड़े हुए हैं एक दूसरे के। सो अगर आप एक फंक्शन को बंद करोगे तो दूसरा फंक्शन हो सकता है माल फंक्शनिंग करना शुरू कर दे। सो सेवन्थ नंबर पर ट्रिक ये है कि दोस्तों हमने iOS 17 में लाइव वॉलपेपर सेट कर रखे हैं। सो गाइज अगर आपको ये लाइव वॉलपेपर कई बार नहीं चाहिए, जस्ट काइंड ऑफ ट्रिक है, यूज़ कर लेते हैं हम। फॉर एग्जांपल ये लाइव वॉलपेपर मैंने सेट किया है और कभी-कभी ज़रूरी नहीं है कि मेरे को लाइव ही देखना है, तो मैं हर टाइम लाइव वॉलपेपर मेरा लगाना ज़रूरी नहीं है। सो, इसलिए मैं लाइव वॉलपेपर्स को बंद भी कर सकता हूँ। ये मेरी काफ़ी ज़्यादा Battery को ड्रेन होने से बचाएंगे। आप इस बटन को ऑफ कर दोगे तो आपका लाइव जो वॉलपेपर है वो ऑफ हो जाएगा। सो, इससे आप काफ़ी हद तक Battery परसेंटेज को ड्रेन होने से बचा सकते हो। और दोस्तों काफ़ी एक थ्योरीज में आया है कि अगर हम ऑटो ब्राइटनेस को ऑन रखते हैं तो हमारा जो फ़ोन है ना वो कम Battery लूज़ करता है एज़ कंपैरिजन में। लेकिन दोस्तों ये आपको अपने केस में खुद डिटेक्ट करना है कि ऑटो ब्राइटनेस आपके केस में Battery लूज़ करती है या फिर Battery सेव करती है। जैसे ऑटो ब्राइट काफ़ी लोगों को पता नहीं क्यों, बहुत लोगों को मैंने देखा है वो अपने फ़ोन की ब्राइटनेस ऑलमोस्ट कम ही रखते हैं हमेशा, चाहे उनको दिख रहा हो चाहे ना दिख रहा हो, लेकिन वो कम ही रखते हैं। इनमें से मेरा एक भाई भी है, मतलब सो वो भी हमेशा अपने फ़ोन की ब्राइटनेस को लो लो ही रखता है। I don't know, उन्हें ब्राइटनेस पसंद ही नहीं है ऊपर गई हुई। सो, उनके केस में ऑटो ब्राइटनेस हमेशा Battery लूज़ करेगी, लेकिन मेरे केस में ऑटो ब्राइटनेस हेल्पफुल है। मेरे को, मैं कभी भी ब्राइटनेस को ऊपर नीचे करता ही नहीं। मेरी जो ब्राइटनेस है वो बिल्कुल लाइटनिंग के हिसाब से ही होती है। जब लाइट ज़्यादा है तो फ़ोन मेरा ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस को अप कर देगा क्योंकि ऑटो ब्राइटनेस ऑन है। सो मेरे को ऑटो ब्राइटनेस का फीचर सही लगता है, मैं इसे हमेशा ऑन रखता हूँ, वरना मेरे को बार बार ब्राइटनेस वाले सेक्शन पर जाकर ऊपर नीचे ब्राइटनेस करनी पड़ती है। इसलिए I found कि ऑटो ब्राइटनेस मेरे लिए हेल्पफुल है। आप अपने केस में ज़रूर देख लेना कि आपके लिए ये हेल्पफुल है या फिर नहीं है। सो गाइज ये जो अगला फीचर है ये सिर्फ I P S L C D panels के लिए नहीं है, ओलेड पैनल्स के लिए है। फॉर एग्जांपल iPhone XR और iPhone 11 के लिए नहीं है। ऑफकोर्स iPhone 11 की वीडियो हो रही है, लेकिन फिर भी मैं आपको ऐड करना चाहूँगा। iPhone 11 और iPhone XR में हमें LCD पैनल देखने को मिलता है। सो उसमें उसके लिए मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा कि डार्क मोड अप्लाई करके रखो। दोस्तों जो दूसरे फ़ोन्स हैं ना, इन दो फ़ोन्स को छोड़कर दूसरे फ़ोन्स जैसे कि iPhone 10, 10X, 10s Max, iPhone 11 Pro, Pro Max और 13, 14, 12 ये सीरीज़, इनके ऊपर डार्क मोड जो है Battery सेव करेगा। जैसे मान लो ये सेटिंग्स में हूँ मैं, और सेटिंग्स में जहाँ जहाँ स्क्रीन डार्क दिख रही है ना, टोटली डार्क, उतनी जगह से स्क्रीन काम ही नहीं कर रही। So dark mode of course battery save करता है, ये आपको ज़रूर एक्टिवेट रखना है। लास्ट का जो फीचर ये है कि दोस्तों जो आपने विजेट सेट कर रखे हैं ना अपनी होम स्क्रीन पर, ज़रूरी नहीं है सिर्फ होम स्क्रीन पर, लॉक स्क्रीन पर भी, वो भी बैकग्राउंड में Battery लूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने वेदर का विजेट सेट कर रखा है लॉक स्क्रीन में भी, तो आपका वेदर विजेट लॉक स्क्रीन में भी Battery लूज़ कर रहा है और होम स्क्रीन में भी। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो, मैंने लोकेशन एक्सेस अपनी वेदर ऐप को बंद ही कर रखा है कि जब मेरे को चाहिए मैं तब ही देख लूँगा, ऐसे बैकग्राउंड में मेरी Battery लूज़ ना करे। सो ये है टेन ऐसे tricks फीचर्स आप, आप जिनको ऑन करके iOS 17 में Battery लूज़ होने से बचा सकते हो। आई होप गाइज आपको ये video पसंद आई होगी। इस video को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करो ताकि वो भी अपने फ़ोन में Battery सेव कर सकें, ड्रेन होने से बचा सकें। आई होप गाइज आपको ये video पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस video को लाइक कर देना, अगर नहीं हो Channel पर तो सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching guys, thank you so much.